Hello, good evening all of you, good evening. कैसे हैं आप लोग? जल्दी से फटाफट लाइव आ जाएंगे और सेशन को अपने दोस्तों अपने मित्रों के बीच शेयर कर देंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला जो यूट्यूब के इतिहास में आपको बहुत कम देखने को मिलते होंगे बिहार स्पेशल में, बिहार की कला एवं संस्कृति, एक जगह महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास बिल्कुल आज नए प्रश्नों के साथ करेंगे और वैसे प्रश्न करेंगे जो इतिहास के साथ साथ बिहार के कला और संस्कृति से जुड़ा हुआ हो और ऐसे प्रश्नों पे विचार करेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो नमस्कार, मैं चेतन आप सभी का testbook SuperCoaching पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं, बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। बिहार में ठंड बहुत ज्यादा है, ठंड की तपिश बहुत ज्यादा है, लेकिन आप सभी को अपने अंदर पढ़ाई की तपिश को लाना है। तो जल्दी से फटाफट लाइव आ जाएंगे और सेशन को सभी दोस्तों के भी शेयर करेंगे अपने जितने भी ग्रुप हैं। चूंकि आज कुछ नया होने वाला है, आज कला संस्कृति में बहुत ऐसे प्रश्न बनने आने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्ट आ सकता है और आपके भी नॉलेज का एक लिटमस टेस्ट है कि आपकी तैयारी किस लेवल का है। तो सभी को शेयर करेंगे, सभी का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है आप सभी का। एक बार कंफर्म कर देंगे ऑडियो वीडियो क्लियर है। हेमा चौधरी, पूनम, मिथिलेश, चेतना कुमारी, दियांजलि कुमार, राज सौम्या, सभी को good evening, good evening all of you, good evening. एक बार सेशन को शेयर कर दें तभी मैं आज स्टार्ट करूंगा। और जो लोग भी नए हैं सेशन को लाइक कर देंगे सभी लोग, है ना। और आज सेशन में जुड़े रहेंगे, सेशन के बाद मैं पूछूंगा कि क्या मजा आया कि नहीं आया, है ना, मजा आया कि नहीं आएगा। कूल आप लोग भले बिहार के ठंड में ठंड कूल हो गए होंगे, लेकिन आज प्रश्नों की गर्मी आप लोगों के अंदर आना चाहिए, है ना। प्रश्न ऐसे होंगे जो काफी आपको पता होना चाहिए कि बिहार के आर्ट कल्चर से कितने सवाल आते हैं। तो सेशन में बने रहेंगे। जो अपने आप को बोलते हैं कि मैंने पूरा पढ़ लिया अब क्या बाकी है, तो उनके लिए भी आज एक झांकी है कि भाई देखो आपने कितना पढ़ा है और कितने चीजें आपको पढ़ना है। क्या आप एग्जाम के पहले इन सारी चीजों को पढ़ लोगे? तमाम चीजों को मैं कवर करा रहा हूं। पीडीएफ पीडीएफ आप लोग करते हैं, पीडीएफ मिल जाएगा। थोड़ा सा व्यस्तता है, थोड़ा सा समय कम मिल पाता है, तो एक दो दिनों में सारा पीडीएफ दे दिया जाएगा। फिलहाल आप लोग क्लास पे फोकस कीजिए, है ना। आपकी फोकस लेंस जो है वो क्लास पे होना चाहिए। बाकी मेरे, है ना, प्रश्न ऐसे होंगे कि आग लगा देंगे। आज बहुत डीपली प्रश्न है सर, क्लास छह बजे कोशिश करूंगा। आज बहुत डीपली प्रश्न है और इस प्रश्न में आप सभी जुड़े रहेंगे तो मुझे भी अंदर से हौसला मिलेगा कि इस तरह के सेशन में आप लोगों के लिए लगातार लेके आ पाऊं।
तो चलिए, ज्यादा लेट, बिहार में कहावत है कि शुभ काम में देरी क्यों, तो शुभ काम में देरी नहीं करते हैं। testbook SuperCoaching में आप पढ़ रहे हैं, यहाँ पे आपको सुपर टीचर मिलेगा और मैं बताऊंगा कि testbook की नौवीं एनिवर्सरी है, उसमें आपको क्या खास मिलने वाला है। लेकिन पहले पढ़ाई स्टार्ट करते हैं, फिर ये सब बातें हम लोग आगे करते रहेंगे। आप लोगों के लिए एक मोटिवेशनल थॉट है, अभी तो इस बाज की असली उड़ान बाकी है, अभी तो इस परिंदे की इम्तिहान बाकी है, अभी तो मैंने लांघा है समुंदर को, अभी तो पूरा आसमान बाकी है, अभी तो नए नए प्रश्नों की बरसात होना भी बाकी है, है ना। आप सेशन से आपके एग्जाम में प्रश्न टकराना भी बाकी है, टकराएगा। जैसे समुद्र की लहरें किनारे में टकराते रहती है, वैसे ही इस सेशन के हर प्रश्न आपके पेपर में टकराते रहेंगे। पहले भी टकराया है और आगे भी टकराएगा। चलो अब आप लोग आपस में कमेंट बॉक्स में मत टकरा जाना, ये मेरा निवेदन है। निम्न में से किस यात्री ने, बड़ा अच्छा सवाल आप देखोगे तो अगर निम्न में से किस यात्री के द्वारा, है ना, चंद्रगुप्त के कुमराहर स्थित महल को देव महल कहा गया था, किसके द्वारा कहा गया था? आप सभी लोग फटाफट बताएंगे, किस यात्री के द्वारा कुमराहर स्थित महल को देव निर्मित महल कहा गया। आर्ट कल्चर का पहला सवाल थोड़ा सा ट्विस्ट करते हुए नहीं होता है कि थोड़ा सा तेज गेंद आते हुए, वैसा ही थोड़ा सा ट्विस्ट सवाल आज से आप लोगों के समक्ष आते हुए। निम्न में से किस यात्री ने चंद्रगुप्त के कुमराहार स्थित महल को देव निर्मित महल कहा था? हेनसांग, फाहियान, मार्क पोलो, है ना, या इत्सिंग, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। जवाब आना शुरू हो गया है। अगर मेरे सेशन पहले आप लोग देखे होंगे तो जवाब आएगा और सेशन को शेयर भी सभी लोग करते जाएंगे एक बार फटाफट। सेशन शेयर नहीं हो रहा है, किसके द्वारा कहा गया था, है ना। चलो जल्दी से बताओगे, चंद्रगुप्त के देव स्थित महल जो है ये किसके द्वारा कहा गया था? बी राइट आंसर होगा फाहियान साहब के द्वारा। क्या कहा गया कि चंद्रगुप्त के जो कुमराहार स्थित महल को देव निर्मित महल कहा गया था। फाहियान कहाँ के यात्री थे? तो आप सभी को जवाब देते लेट नहीं रखना चाहिए, ये एक चीनी यात्री थे, है ना, चीन के यात्री थे। आप सभी को पता होगा बहुत बड़ा ये सभागार भवन है, अस्सी स्तंभ से ये भवन बना हुआ है पुरातत्विक साक्ष्यों के अनुसार। मौर्य कला में लकड़ी, मिट्टी और घास फूस, अगर ये बोला जाए तो ये मौर्य कला से संबंधित है। और आपको पता है कि बिहार के बीपीएससी एग्जाम में प्रीलिम्स हो या मेंस, मौर्य कला, पाल कला, गुप्त कला, मंजूसा कला, मधुबनी कला, पटना कलम चित्रकला, यहाँ से सवाल आते ही आते हैं। बिल्कुल कमेंट देख रहा हूं, बिल्कुल पता लगेगा भाई, है ना। तो मौर्यकालीन अगर बोला जाए, मौर्य कला का सर्वाधिक अवशेष किसके टाइम का मिलता है, तो बोला जाए बिहार में सर्वाधिक मौर्य कला का अवशेष जो है, सर्वाधिक अवशेष किसके टाइम पीरियड में मिलता है, तो ये कहते हुए आपको अशोक का नाम याद आ जाना चाहिए, है ना। अशोक के टाइम मौर्य कला का सर्वाधिक अवशेष मिलता है। मौर्य कला में पत्थर को पॉलिश करके, है ना, प्राय जो मौर्य कला की कलाकृति मिलेगा वो पत्थर को पॉलिश करके बनाया जाता था, ये आप लोग याद रख लोगे, पॉलिश करके बनाया जाता था। आगे अगर चलेंगे, जैसे सांची का स्तूप है ना, शेर का चिन्ह जिसको लेके अभी विवाद हुआ था, वो सारे मौर्यकालीन ही है। आगे चलो, चंदन स्वामी बहुत बहुत धन्यवाद। सुदामा गुफा है ना, सुदामा गुफा का निर्माण अशोक के राज्यरोहण के किस वर्ष में हुआ था? ये भी एक मौर्यकालीन है ना, मौर्य कला का नमूना है। सुदामा गुफा हो, बराबर पहाड़ी की दोनों गुफाएं, दोनों गुफा को मिला दो तो क्या बोलेंगे बताओ तो? दोनों गुफा को मिला दो, बराबर की पहाड़ी की दो गुफा, एक गुफा आपका हो गया सुदामा गुफा, है ना। बराबर की पहाड़ी में कितनी टोटल गुफाएं थी? बराबर और नागार्जुनी को मिला दो तो क्या बोलेंगे उसको? सतघरवा गुफा बोले थे ना। बराबर मिला दो, है ना, बराबर और प्लस नागार्जुनी को मिला दो, नागार्जुनी को मिला दो, ये दोनों को बोलते हैं सतघरवा गुफा। सतघरवा गुफा बोलते हैं। क्यों बोलते हैं सतघरवा गुफा? तो बोलोगे एक में चार गुफा है और एक में तीन है, तो चार प्लस तीन को जोड़ोगे तो साथ ही आएगा। जोड़ आता है कि नहीं आता, जल्दी से बोल दो। जोड़ आता है कि नहीं आता है, जल्दी से बोल दो, ठीक है। तो चार बराबर की पहाड़ी में है और तीन नागार्जुनी की पहाड़ी में है। याद रखोगे इसमें चार गुफा है और इसमें तीन गुफा है, ये दोनों को जोड़ोगे तो इसको सतघरवा गुफा बोलते हैं। और सतघरवा गुफा जो है वो मौर्यकालीन का बहुत अच्छा, मौर्य कला का बहुत अच्छा नमूना है, ये आप सभी को याद रखना चाहिए। क्लियर है? ये आप सभी को याद रखना चाहिए। बोलो नया सवाल है कि नहीं है? इसमें चार में लोमेश गुफा है, सुदामा है, कर्ण चौपाड़ है और विश्व झोपड़ी है। लोमेश, सुदामा, चार में लिख दे रहा हूं। चार में पहला है लोमेश मुनि का गुफा, लोमेश है, दूसरा है सुदामा, है ना, तीसरा है कर्ण चौपार, तीसरा है कर्ण चौपार, चौपार, और चौथा है विश्व झोपड़ी, है ना, विश्व झोपड़ी। ये चार गुफा है किसमें? बराबर की पहाड़ी में। और ये चार गुफा में ही सबसे अच्छा जो कलाकृति जिस गुफा में है वो है सुदामा का गुफा। तो सुदामा का गुफा क्या है? वो बराबर के गुफाओं का ही एक पार्ट है। तो सुदामा का गुफा अशोक के राजरोहण के किस वर्ष हुआ था? तो ये बारहवें वर्ष हुआ था। बोलो क्लियर है या नहीं है? <clears throat> बिल्कुल है ना। तो ये क्लियर है या नहीं है? इतना सारा क्लियर है या नहीं है? नागार्जुनी में भी तीन गुफा है, गोपिका है ना, वाइपिका और वैदाथिक, तीन गुफा है, लेकिन यहाँ पे बराबर। और ये दोनों को मिला दो तो दोनों को मिला के बोलते हैं सतघरवा गुफा। सतघरवा मतलब बराबर की चार गुफाएं और नागार्जुनी की तीन गुफाएं, याद रहेगा। <clears throat> चलो आगे चलें, चलो सेशन को शेयर करो एक बार। नेक्स्ट है, किस काल में पत्थर है ना, पत्थर, कांसा एवं अष्ट धातु की मूर्तियों का निर्माण का एक उन्नत शैली का विकास हुआ? बिहार में किस टाइम पीरियड में कांसा है ना, पत्थर और अष्ट धातु के मूर्ति का एक उन्नत कला का विकास होता है? जल्दी से बताओगे। आज बहुत नया सवाल मिलने वाला है, इसलिए अपने ग्रुप में अपने दोस्तों अपने मित्रों के बीच सेशन को शेयर जरूर कर देंगे। किस कला में, किस काल में पत्थर, कांसा एवं अष्ट धातु की मूर्तियों के निर्माण का एक उन्नत शैली का विकास होता है? पाल कला, गुप्त कला, मौर्य कला या सेन वंश के टाइम पीरियड में? बिल्कुल बिल्कुल जल्दी से बताएंगे। तो ये होगा आपका पाल कला, है ना। पाल कला के बारे में भी आपसे सवाल पूछा जाता है। आठवीं सदी से बारहवीं सदी तक, है ना, आठवीं सदी से लेके आठवीं सदी टू बारहवीं सदी तक इस कला का संपूर्ण विकास होता है, है ना। पाल वंश के प्रथम राजा कौन थे? कमेंट करके बताओगे, वो गोपाल थे। पाल वंश में जो मूर्तियां बनता था वो काला बेसाल्ट पत्थर पे बनता था। बहुत सारा मिला है आपको काला, है ना, बेसाल्ट पत्थर पे मूर्तियां मिलता था, बेसाल्ट पत्थर पे मूर्ति मिलता था। और अष्ट धातु की मूर्ति का प्रमाण आपको मिला है, ये भी आप याद रखोगे। ये सारा चीज कहाँ देखने को मिल रहा है? तो पाल टाइम पीरियड में देखने को मिल रहा है।
ठीक है, पाल टाइम पीरियड में देख रहा है। मूर्तियां का जो आगे भाग होता था ना, पाल टाइम पीरियड मूर्ति का खासियत था जो आगे भाग में काफी नक्काशी होता था, आगे भाग में काफी पॉलिश होता था और नक्काशी आपको देखने को मिलता था, है ना। अब देखो जो कांसा की भी मूर्ति बन रहा है, कान से मूर्ति इस टाइम पीरियड में बन रहा है और कान से मूर्ति को बनाने में सबसे ज्यादा योगदान पाल टाइम पीरियड में किसका रहा, तो एक नाम है धीमन और विठपाल। नाम सुने हो? धीमन और विठपाल दोनों का योगदान पाल कला में जो उन्नत किस्म की कांसे की मूर्ति बनती है उसमें बहुत बड़ा योगदान रहता है। बिल्कुल बिल्कुल योगदान रहता है, है ना। धर्मपाल और देवपाल के समकालीन थे, किसी ने पूछा धीमन, धर्मपाल, है ना, और ये विठपाल देवपाल के समकालीन थे और ये दोनों जो हैं ये नालंदा के निवासी थे। नालंदा जानते हैं ना, नालंदा के निवासी थे। याद रखेंगे इतने सारे चीजें याद रखेंगे। चलिए आगे चलें भाई, बाद में बुक बता देंगे, पहले भी पढ़ लो, पहले एक बार पढ़ लीजिए, एक कमेंट को बार बार मत कीजिए। चलिए आगे चलते हैं। चलो एक बार सेशन को शेयर कर दोगे सभी लोग। नेक्स्ट है आपका, कहां से पाल कला के गुफा मंदिर का साक्ष्य मिला है? पाल टाइम पीरियड का गुफा मंदिर का साक्ष्य कहां से प्राप्त हुआ है? रक्सौल से, बेतिया से, कल्याणपुर से या कहलगांव से? पाल कलाओं में गुफा का मंदिर होता था, उसका कहां से साक्ष्य प्राप्त हुआ है बताओगे सभी लोग फटाफट। चौथा नंबर का सवाल है, एक कमेंट को बार बार मत करो, है ना। चलो पहले पढ़ लो, पढ़ते समय देखो बीच में रिदम को मत तोड़ो। पाल कला के गुफा मंदिर के साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? रक्सौल, बेतिया, कल्याणपुर, कहलगांव कहां से प्राप्त हुए हैं? जल्दी से फटाफट बता दोगे। गुफा मंदिर के साक्ष्य तो ये बोलोगे कहलगांव से प्राप्त हुए। कहलगांव कहाँ है? तो आप सभी को पता है भागलपुर के क्षेत्र में है। क्लियर है? भागलपुर के क्षेत्र में कहलगांव है, याद रखोगे। क्लियर है? चलें आगे। नेक्स्ट है रागिनी गंधारी, बहुत अच्छा है। रागिनी गंधारी चित्र किस चित्रकला शैली का उदाहरण है? रागिनी गंधारी चित्र है, जैसे आप लोग याद होगा मोनालिसा का पेंटिंग, वैसे ही रागिनी गंधारी का पेंटिंग है। ये किस चित्रकला का एक एग्जाम्पल है? बिहार में बहुत सारी चित्रकलाएं आपको देखने को मिलता है, तो ये जो रागिनी गंधारी चित्रकला है ये किसका एग्जाम्पल है, जल्दी से बताओगे, है ना। पटना कला, पाल कला, मधुबनी कला, वैशाली कला, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। रागिनी गंधारी चित्र किस चित्रकला का एक बेस्ट एग्जाम्पल है? तो रागिनी गंधारी चित्रकला के अगर बारे में बात किया जाए तो ये किस कला का एग्जाम्पल है? पटना कलम चित्रकला का एग्जाम्पल है। अब पटना कलम के बारे में थोड़ा सा समझ जाओ, है ना। मुगल काल के पतन के बाद, है ना, जब मुगल टाइम पीरियड जब नींव कमजोर होने लगी, जब कलाकारों की उपेक्षा होने लगा, तो कलाकार का एक दल, एक ग्रुप बिहार में आता है और बिहार में यहाँ के लोकल आर्ट और जो ईस्ट इंडिया कंपनी के आर्टिस्ट थे वो लोगों के मिलने से, फ्यूजन से एक नया कला का जो जन्म होता है उसे पटना कलम चित्रकला बोलते हैं, है ना। पटना कलम चित्रकला के जन्म में मुगल कोर्ट ऑफ पेंटर का बहुत बड़ा योगदान हो योगदान होता है। मतलब पटना कलम चित्रकला तीन चीजों का मिश्रण देखने को मिलेगा, मुगल कोर्ट ऑफ पेंटर, यहाँ के लोकल आर्टिस्ट, है ना, यहाँ के लोकल आर्टिस्ट और तीसरा विक्टोरियन आर्ट, तीनों का कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। कैसा रहता है ये चित्रकला? लोकल मुद्दा पे आधारित रहता है, जैसे मछली बेचती हुई औरत, तांगा चलाते हुए लोग, लोकल दिनचर्या पे जो गांव जगह में होता है उस पे ये आधारित होता है। अब देखो, है ना, रागनी गंधारी महादेव लाल, है ना, रागनी गंधारी एक पिक्चर बनाया गया है, रागनी गंधारी एक पिक्चर बनाया गया है, किसके द्वारा? तो महादेव लाल। अब पूछा जाएगा महादेव लाल किस कला से संबंध रखते हैं? तो महादेव लाल पटना कलम चित्रकला से संबंध रखते हैं। रागनी गंधारी दो तीन पेंटिंग है पटना कलम चित्रकला का जो फेमस है। एक तो हो गया रागनी गंधारी, एक है बेगम की शराबखोरी, है ना, बेगम की शराबखोरी, बेगम की शराबखोरी, ये भी एक फेमस चित्र है। अगर आप पटना में जाओगे, बेगम की शराबखोरी पटना के संग्रहालय में जाओगे तो देखने को मिल जाएगा। ये अमुना प्रसाद का पेंटिंग है और ये भी पटना कलम पेंटिंग है, है ना, ये भी एक पटना कलम पेंटिंग है, याद रखेंगे, ठीक है।
बिल्कुल इंडो ब्रिटिश शैली कहा जाता है। पटना कलम को ही बाद में इंडो ब्रिटिश शैली कहा जाता है, इंडो ब्रिटिश शैली कहा जाने लगा, याद रखोगे, है ना। और यह भी तो इसके कोई भी कलाकार नहीं है, ये भी याद रखोगे। क्लियर है? बेगम की शराबखोरी, हाँ पटना कलम जैसे आप लोग मोनालिसा का पेंटिंग याद रखते हो ना, वैसा याद रखोगे। बोले ना आज बहुत नया नया चीजें सीखने को मिलेगा, बस शेयर करते रहो। नेक्स्ट सवाल है, निम्न में किस चित्रकार द्वारा मुस्लिम निकाह का चित्रण किया गया है? मुस्लिम निकाह का चित्रांकन किया गया है, किसके द्वारा किया गया है? ये भी चित्रकार जो है आपको बता दें पटना कलम के चित्रकार ही है। अब आपको बताए ना कि पटना कलम में जो लोकल मुद्दा होता है, पटना कलम किस थीम पे आधारित होता है, कौन से सब्जेक्ट पे आधारित होता है, तो डे टू डे, अब डेली टू डेली दिनचर्या में जो चीजें होता है, जो आसपास चीजें में होता है वो तो आसपास में तो शादी ब्याह होता ही है, लोग मछली बेचते ही हैं, तांगा चलाते ही हैं, तो उस पे आधारित होता है। तो मुस्लिम निकाह का चित्रांकन किया गया है सेवक राम, जनक राम, शिवलाल या माधवलाल। शेयर करेंगे फटाफट, है ना। तो सी होगा, शिवलाल के द्वारा किया गया। अब देखो ये जो मैंने कुछ नाम बताया, शिवलाल, अमुना प्रसाद, ये सब का आपको एग्जाम में ऐसे पूछ देगा कि बिहार के शिवलाल प्रसाद किस कला से संबंध रखते हैं, तो सीधा से बोलोगे, मेरा पिक्चर याद करोगे, बोलोगे पटना कलम चित्रकला से संबंध रखते हैं। किससे रखते हैं? पटना कलम चित्रकला से संबंध रखते हैं, याद रखोगे। चलो आगे, है ना। पटना कलम चित्रकला के अंतिम चित्रकार अगर पूछा जाए कि भाई इसके अंतिम चित्रकार कौन है, अंतिम चित्रकार कौन है, तो ईश्वरी प्रसाद वर्मा है, ईश्वरी प्रसाद वर्मा है, ये भी आप नाम याद रख लेंगे। बोलो क्लियर है या नहीं है? क्लियर है या नहीं है? कहाँ रखा गया है? तो ये सारा पटना म्यूजियम और खुदा बख्श लाइब्रेरी अगर घूमने जाएंगे, पटना म्यूजियम और खुदा बख्श लाइब्रेरी अगर घूमने जाएंगे तो ये सारा पिक्चर आपको दिख जाएगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, रजाई के अंदर जाके देखो भाई, और सौगंध एक बार हमारे ग्रुप में भी शेयर कर दो सेशन को। पटना कलम शैली का शुभारंभ, है ना, कब से माना जाता है? 1707, 1750, 1760, 1790, इसका शुभारंभ कब से माना जाता है?
सेशन को एक बार शेयर करेंगे, मजा आ रहा है ना सवाल में बताओगे, है ना। पटना कलम का शुभारंभ कब से माना जाता है, जल्दी से बताइएगा, है ना। तो अगर पूछा जाए पटना कलम शैली का शुभारंभ, तो ये होगा 1760 ईस्वी में माना जाता है। कब, इसके टाइम, तो जब शाहजहां और औरंगजेब के टाइम पीरियड में चित्रकला का विकास अवरुद्ध हो गया, है ना, चित्रकला का विकास अवरुद्ध हो गया, तो वहां के कुछ चित्रकारों का ग्रुप कहाँ आएंगे, इधर आएंगे। थ्योरी भी क्लास होगा, सारा होगा, मैं तो इसी में थ्योरी से ज्यादा करा रहा हूं। वहां के कुछ चित्रकार इधर आएंगे और क्या होगा, एक नया शैली का विकास हो जाएगा, नया शैली का विकास हो जाएगा, है ना। पाटलिपुत्रा में आएंगे चित्रकारों ने राजधानी का लोधी कटरा, है ना, मुगलपुरा, दीवान मोहल्ला, ये सब में ये सब आएंगे, यहाँ पे बसेंगे। और ये तीन चीजों से मिलके बना, एक मुगल कोर्ट ऑफ पेंटर, है ना, मुगल पेंटर एक रहेंगे, और दूसरा कौन रहेंगे, यहाँ का लोकल कलाकार रहेगा, लोकल आर्ट रहेगा इसमें, और तीसरा ब्रिटिश कला का भी देखने को मिलेगा, ब्रिटिश कला। अगर बोला जाए पटना कला तीन कलाओं के मिश्रण से बना है, तीन कलाओं के फ्यूजन से बना है। देखो कल भर आर्ट कल्चर होगा, उसके बाद बिहार का इकोनॉमी पे चले जाएंगे, फिर हिस्ट्री भी कराएंगे, टेंशन नहीं लेना है, एग्जाम के पहले सारा कुछ खत्म कराएंगे, 40 डील करेंगे। चलो नेक्स्ट है, बाबा बटेश्वर नाथ किसकी कृति है? बाबा बटेश्वर नाथ किसकी कृति है? नागार्जुन, रामवृक्ष बेनीपुरी, मंडन मिश्र, वाचस्पति मिश्र, किसका कृति है जल्दी बताओगे, बिल्कुल फटाफट बताएंगे, है ना। आर्ट कल्चर कल भर कराएंगे, फिर इकोनॉमिक सर्वे, बजट, योजना ये सब कराएंगे, और हिस्ट्री लास्ट में कराएंगे, क्योंकि हिस्ट्री आप लोग बहुत ज़्यादा भूलते हैं, बहुत ज़्यादा हिस्ट्री परेशान करता है। लेकिन सेशन को शेयर कर रहा किया करो। टॉपिक बाय इतना सारा सवाल आपको कहाँ मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा, तो इसी बात पे जोरदार तरीके से शेयर कर दो। <clears throat> चलो, है ना, वैद्यनाथ मिश्र, है ना, या नागार्जुन इन्हीं का है, इन्हीं को वैद्यनाथ मिश्र भी कहा जाता है, आप सभी को पता होगा, वैद्यनाथ मिश्र इन्हीं को कहा जाता है। तो बाबा बटेश्वर नाथ इन्हीं की कीर्ति है। 1911 में दरभंगा जिले के सतलखा गांव में इनका जन्म हुआ था। कहाँ जन्म हुआ है?
दरभंगा के, है ना, दरभंगा के सतलखा गांव में इनका जन्म होता है। ये भी आप याद रखोगे, सतलखा गांव दरभंगा में। काफी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के आदमी थे, काफी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के आदमी थे, आपको पता होना चाहिए। और इन्होंने ही कहा था कि भारत की आत्मा जो है वो गांवों में बसती है। क्या कहा था? भारत की आत्मा, भारत की आत्मा कहाँ बसती है? आत्मा तो गांव में बसती है। ये कथन सबसे पहली बार इन्हीं के द्वारा कहा गया था, नागार्जुन वैद्यनाथ मिश्र साहब के द्वारा कहा गया था। याद रहेगा, है ना। इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। अगर बात किया जाए तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है, साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। इनके किस रचना के लिए मिला है कमेंट करके बता दोगे। पत्रहीन नग्न गाछ मैथिली का एक कविता है, उसके लिए मिला है, याद रख लोगे। क्लियर है? घुमक्कड़ मतलब घूमने फिरने वाला, है ना, घूमने फिरने वाला। सिपरा इतना तो बता रहे हैं, क्यों बता रहे हैं? थ्योरी का भी क्लास होगा। अब ये बताओ एग्जाम का टाइम है ना, थ्योरी का भी क्लास कराएंगे। चलो नेक्स्ट है, बिहार के गया जिले के अपसगढ़ से प्राप्त अभिलेख में किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है या किस राजवंश के कला के बारे में जानकारी मिलती है? परवर्ती गुप्त वंश, हर्यक वंश, पाल वंश या मौर्य वंश, किस वंश के बारे में हमें जानकारी मिलती है? जल्दी से बता दोगे। नाइन्थ नंबर नहीं लिया, अच्छा नाइन्थ नंबर का है ये। वैशाली का मेला जो चैत्र शुक्ल के त्रयोदशी में आयोजित की जाती है, किस धर्म से संबंधित है? वैशाली का मेला बिहार में बहुत सारा मेला भी लगता है, गाना भी गाते हैं, सारा कराएंगे भाई, सारा कराएंगे, पहले एमसीक्यू तो कर लो। बिहार में गाना भी गाते हैं कि मेला दिलों का आता है आके चला जाता। बहुत सारा मेला है, चैत नवमी मेला है, है ना, बहुत सारा मेला लगता है और आप लोग मेला घूमते भी होंगे, ठीक है। तो मेला बाद में घूमना, पहले पढ़ाई कर लीजिए। तो वैशाली का मेला किस धर्म के लिए फेमस है, है ना? तो जैन तीर्थंकर महावीर के जन्म दिवस पर यह मेला आयोजित होता है। जैन तीर्थंकर का नाम जानते होंगे, तीर्थंकर है ना, महावीर जैन, है ना, महावीर जैन के जन्म दिवस पर ये मेला लगता है। बोलो ये इंपॉर्टेंट है या नहीं है? तो आपको पता होना चाहिए ये जैन धर्म से संबंधित है, क्योंकि महावीर के जैन जन्म पे ये मेला आयोजित होता है। याद रहेगा कि नहीं रहेगा?
देखो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन मायने रखता है। अगर आप लोग मेरा क्लास पहले किए होंगे तो आप लोग यूट्यूब पे देख सकते हो, मैंने बस 10-15 क्लास ऑब्जेक्टिव का कराया था पिछला बार, और बीपीएससी में सारे सवाल वहीं से आए थे। अब किसी को मन नहीं लग रहा है तो क्या करूं, है ना, मन लगा के पढ़ लो, विश्वास भी एक चीज होता है। चलो नेक्स्ट सवाल है, बिहार के गया जिले से के अपसगढ़ से प्राप्त अभिलेख में किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है? जल्दी से बताओ। चलो जल्दी से बताओ। अच्छा पीडीएफ मिल जाएगा, थोड़ा सा देखो टाइम कम रहता है, आप लोग को भी साथ देना पड़ेगा, एक दो दिन वेट कर लो, पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। आप सोचो कि इतने सारे सवाल, नया नया सवाल आप लोग के लिए जो भी एग्जाम में पूछे जाने वाले सवाल को रेडी करने में कितना समय लगता होगा, ठीक है। तो ये बताओगे परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है, गुप्त कला के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, पाल शासकों के बारे में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है? देवपाल के मुंगेर अभिलेख, नारायण पाल के भागलपुर ताम्र अभिलेख, महिपाल प्रथम के नालंदा मुजफ्फर अभिलेख, उपर्युक्त में से सभी, है ना, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। पाल शासक, है ना, पाल शासक के बारे में जानकारी कहां से मिलती है? चलो सेशन को एक बार शेयर कर दो, आज काफी कम लोग दिख रहे हैं, क्या हो गया सभी को, एक बार शेयर करो सेशन को। पाल शासकों के बारे में जानकारी कहां से मिलता है, है ना, तो पाल शासकों के बारे में किस अभिलेख से जानकारी मिलता है, जल्दी से बताओगे तो हमें पता होना चाहिए, बिल्कुल हमें पता होना चाहिए कि ये सभी से मिलता है, देवपाल के मुंगेर अभिलेख से, नारायण पाल के भागलपुर ताम्र अभिलेख से और महिपाल के प्रथम के नालंदा और मुजफ्फरपुर अभिलेख से, यानी कि इसका डी आंसर होगा, याद रखोगे, है ना, डी आंसर होगा, याद रखोगे, ठीक है। पाल वंश में आप गोपाल के बारे में पढ़े होंगे जो कि संस्थापक हैं। गोपाल के बाद कौन थे बताओगे? धर्मपाल थे, है ना, धर्मपाल थे जो कि त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिए थे। ये ऐसा थे पहला जो त्रिपक्षीय संघर्ष क्या होता है, कमेंट करके बताओगे, त्रिपक्षीय संघर्ष क्या होता है ये बताओगे। और देवपाल, इसके बाद देवपाल थे, देवपाल के टाइम में ही विदेशी यात्री सुलेमान आए थे, जो कि कई बार आपके एग्जाम में पूछा है। सुलेमान आए थे। फिर महिपाल थे, और महिपाल को ही बोला जाता है द्वितीय संस्थापक, है ना। सेकेंड संस्थापक जो हैं वो महिपाल को ही बोला जाता है, याद रखोगे, ठीक है। महिपाल के बाद आप और आएंगे, और रामपाल जो हैं वो अंतिम राजा होंगे पाल वंश के। पाल वंश के अंतिम राजा रामपाल होंगे। क्लियर है? हाँ, क्वेश्चन देने के बाद मैं खुद खुद साइड हो जाता हूं। चलो नेक्स्ट है, बिहार के प्रांत के आरा से प्राप्त देवनार का लेख तथा शाहपुर पटना एवं मंदार भागलपुर से प्राप्त लेखों में किस युग के बारे में जानकारी मिलती है? आज का सवाल जो है ना लाजवाब है। चलिए आप लोग फटाफट जल्दी से जवाब देंगे। बिहार प्रांत के आरा से प्राप्त देवनार का अभिलेख, शाहपुर मंदार से भागलपुर से प्राप्त अभिलेख में किस वंश के बारे में जानकारी मिलती है? एक बार जोर लगा के सभी लोग शेयर कर दोगे, एक बार सभी लोग जोर लगा के शेयर कर दोगे। चलो, बिहार के प्रांत आरा से प्राप्त देवनार का लेख तथा शाहपुर पटना एवं मंदार भागलपुर से प्राप्त लेख से किस युग के बारे में जानकारी मिलती है? चलो आगे फटाफट बताओगे, जवाब दोगे, है ना। डी, बिल्कुल परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। बिहार के किस चित्रकला शैली में चित्रों में स्त्री अपने पति के साथ चित्रित होती है? बिहार का कौन सा चित्रकला शैली है चित्र में स्त्री अपने पति के साथ चित्रित होती है? मंजूषा शैली, पटना कलम शैली, राजपूत कला या पहाड़ी कला, किसमें ऐसा होता है? जल्दी से बता दोगे। एक बार फटाफट बताएंगे। बिहार के किस चित्रकला शैली में चित्रों में स्त्री अपने पति के साथ चित्रित होती है? फटाफट बताएंगे। मधुबनी पेंटिंग तो ऑप्शन में भी नहीं है यार।
एक बार शेयर कर दो, सभी लोग लाइक कर दो। मैं बोलूं मंजूषा चित्रकला, है ना, मंजूषा चित्रकला। अच्छा, मंजूषा चित्रकला को ही कहा जाता है कहानी आधारित चित्रकला। बिहार का, बिहार का जो है ये कहानी आधारित चित्रकला है। क्या है? कहानी आधारित चित्रकला, कहानी है। अब क्या कहानी है? तो मैंने पहले भी बताया था, बाला बिहुला की कहानी है, बाला बिहुला की कहानी है। कहानी भी सुना दें क्या? बाला बिहुला की कहानी है, यानी कि बिहुला त्योहार जो होता है, बिहुला पर्व जो होता है बिहार में, वो मंजूषा चित्रकला से ही संबंधित है, मंजूषा चित्रकला से ही संबंधित है। और मंजूषा चित्रकला को ही दो नाम से और जाना जाता है। एक नाम है अंगकला, चूंकि ये भागलपुर के क्षेत्र में होता है अंगकला, और एक स्क्रॉल पेंटिंग, अंग्रेजों ने इसका नाम स्क्रॉल पेंटिंग दिया था। ये मंजूषा कला को ही कहा जाता है, है ना। चलो आगे से हटने का, चलो आगे से हट गए तो ये याद रखोगे, है ना। बिहुला विश्वरी की कथा है, और आपको पता है चक्रवर्ती देवी इनके एक प्रमुख कलाकार हैं मंजूषा कला के, चक्रवर्ती देवी। और एक एक्सप्रेस का नाम बताओ जो मंजूषा कला से, विक्रमशिला एक्सप्रेस आप लोग चढ़े हैं कोई भी, है ना, विक्रमशिला एक्सप्रेस, विक्रमशिला एक्सप्रेस को किस पेंटिंग से सजाया गया है? तो जवाब होगा जनाब ये मंजूषा पेंटिंग से सजाया गया है, मंजूषा पेंटिंग से सजाया गया है। चलो अब मैं हट जाऊंगा, हट जाऊंगा। नेक्स्ट है, किसने मंजूषा शिल्प के नाम से स्लाइड फिल्म बनाकर लोगों को ध्यान आकर्षित किया है? मंजूषा शिल्प से, मंजूषा शिल्प नाम का एक छोटा सा फिल्म बनाकर मंजूषा शिल्प, मंजूषा कला के प्रति ध्यान आकर्षित करने वाले व्यक्ति का नाम बताना है। शेखर, अभिनव सिन्हा, लव रंजन या प्रकाश झा, किनके द्वारा बनाया गया है? जल्दी से बताओगे। एक मिनट, जल्दी से बताओगे, थोड़ा शेयर कर दो भाई, किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये होगा शेखर कुमार के द्वारा ये बनाया गया था, याद रखेंगे। चलो नेक्स्ट है, हिंदी भाषा की प्रतिष्ठा किस शासक के 25 वर्ष तक राजभाषा के रूप में कायम रही? हिंदी भाषा जो है, हिंदी भाषा का प्रतिष्ठा किस शासक के 25 वर्ष तक ये राजभाषा के रूप में कायम रही, फिर हिंदी धीरे धीरे डिक्लाइन होना शुरू हो गया। तो अकबर, औरंगजेब, शाहजहां, बहादुर शाह जफर। ठीक है, जल्दी से बताओगे फटाफट, है ना। 25 वर्ष तक के रूप में कायम रहा, फिर धीरे धीरे डिक्लाइन होना शुरू हो गया। तो आप बोलोगे अकबर के टाइम पीरियड में। किसके टाइम पीरियड में? अकबर के टाइम पीरियड में। जॉर्ज गियर्सन बिहार के बोलियों के विशेषज्ञ माने जाते हैं, जिन्होंने ये बात कहा था। जॉर्ज गियर्सन का नाम सुने, जॉर्ज गियर्सन, ये बिहार में जो बोलियां हैं उनके जनक, बिहार में बिहार की बोली पर ये रिसर्च किए हैं, याद रखोगे। बिहार की बोलियों पे रिसर्च किए हैं जॉर्ज गियर्सन। टोडरमल के कारण प्रचलन बंद हो गया था अकबर के टाइम पीरियड में। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा स्थल राजगीर में स्थित नहीं है? विश्व शांति स्तूप, मलिक बया का मकबरा, मनियार मठ या वेणुवन। कौन सा स्थल? राजगीर में बहुत सारे प्राचीन स्थल हैं जो हमारे बिहार के प्राचीन और मध्यकालीन कलाकृति का अनूठा नमूना है, तो कौन सा आपको यहाँ पे देखने को मिलता है? जल्दी से बताओगे। नहीं मिलता है, सॉरी पूछा गया है, कौन सा नहीं मिलता है? हाँ, टोडरमल कौन सा आपको नहीं देखने को मिलता है? हाँ, तो अकबर के 25 वर्षों के बाद मैंने सवाल किया था। चलो, तो कौन सा देखने को नहीं मिलता है? तो मलिक बया का मकबरा। अब बताओ मलिक बया का मकबरा कहाँ है? फटाफट कमेंट करोगे, मलिक बया का मकबरा कहाँ है? तो मलिक बया का मकबरा जो है वो बिहार शरीफ में है, याद रखोगे, बिहार शरीफ में मलिक बया का मकबरा है, ये आप सभी लोग याद रख लेंगे। अब और चीजें क्या याद रखना है, राजगीर में और क्या स्थल है? विश्व शांति स्तूप है, मनियार मठ है, वेणुवन है, है ना, सोन भंडार गुफा है, गर्म पानी का झरना है, ठीक है, सप्तपर्णी गुफा है, ये सारा यहाँ देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट है, पटना संग्रहालय की स्थापना कहाँ हुई थी? पटना संग्रहालय की अगर बात किया जाए तो पटना संग्रहालय की कहाँ पे स्थापना हुई थी, कब हुई थी ये भी बताओगे, कहाँ हुई थी ये भी बताओगे।
तो 1915 में, 1917 में, 1919 में, 1916 में, उपर्युक्त में कोई नहीं या एक से अधिक। चलो जल्दी से बताओगे। पटना संग्रहालय की स्थापना कहां हुई थी और कब हुई थी? 17 का जवाब दोगे। 1917 में हुआ था, पटना में हुआ था, याद रखेंगे आप सभी। और यहीं पे रखा गया है आपका दीदारगंज की अक्षी प्रतिमा को यहीं पे रखा गया है। मौर्यकालीन और पार का पालकालीन का अवशेष रखा गया है। मुगल चित्रकला और पटना चित्रकला भी यहीं पे आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, कमेंट करके बताओगे कि खुदा बख्श लाइब्रेरी कहाँ है, ये भी आप लोग बताएंगे। नेक्स्ट है, गहड़वाल वंशीय शासकों द्वारा बिहार में तुरुष्क दंड की वसूली की चर्चा एक अभिलेख में मिलती है, इसकी प्राप्ति कहाँ से हुई है? गढ़वाल वंश शासक द्वारा बिहार में तुर्क दंड की वसूली की चर्चा मिलती है, इसकी प्राप्ति कहाँ से हुई है? गया, मनेर, है ना, मुंगेर, पटना, उपर्युक्त में कोई नहीं या एक से अधिक। फटाफट बताएंगे, जल्दी से जल्दी से बताएंगे। एक भी गलती नहीं हुआ, बहुत अच्छा। चलो चलो फटाफट बताते जाओगे। सी इसका राइट आंसर होगा, बिल्कुल, है ना, मुंगेर में प्राप्त हुआ है, याद रख लोगे, मुंगेर में प्राप्त हुआ, याद रखोगे। 18 का गढ़वाल जो है मूल निवासी कहाँ के थे ये लोग? तो विंध्याचल पर्वत के आसपास के इलाके थे के थे। विंध्याचल पर्वत कहाँ है? विंध्याचल पर्वत का एक्सटेंशन कहाँ है आपको? कैमूर, रोहतास, दक्षिणी बिहार का ये पार्ट में आपको देखने को मिल जाएगा, याद रखेंगे, है ना। आगे चलें, नेक्स्ट है, किस शहर को तुर्कों ने अर्जे बिहार कहा है? किस शहर को तुर्कों ने अर्जे बिहार कहा है? पटना, बोधगया, बिहार शरीफ, नालंदा। अर्जे बिहार किस शहर को कहा गया है? अर्जे बिहार किस शहर को कहा गया है? चलो जल्दी से बताओ। कल क्या करें? आर्ट कल्चर की कल बिहार की योजना ले आए, बताओ। बिहार की योजना पे पूरा क्लास ले आए। बिहार की जितने भी योजनाएं हैं, है ना, योजनाएं पे एक क्लास कर लिया जाए क्या? क्या डेढ़ सौ लोग आओगे तुम लोग? तो मैं ले लूंगा।
किस शहर को तुर्कों ने अर्जे बिहार कहा है? जल्दी से बताओगे। उन्नीस का सी है ना, सी इसका राइट आंसर होगा, बिहार शरीफ को। किसको कहा गया है? बिहार शरीफ को अर्जे बिहार कहा गया, याद रखोगे। बिहार शरीफ नालंदा जिला में है, ये भी आप लोग याद रखेंगे। नालंदा जिला में बिहार शरीफ है, ये दिमाग में आप लोग रख लेंगे। थ्योरी क्लास नौ बजे सुबह होती है मेरा मोनिका। हाँ, बिहार की योजना प्लस इकोनॉमिक्स सब मैं लाता हूं धीरे धीरे। चलो अब नेक्स्ट सवाल है, मंगल तालाब कहाँ स्थित है? मंगल तालाब कहाँ स्थित है? पटना, गया, वैशाली, मुंगेर, उपर्युक्त में कोई नहीं या एक से अधिक। मंगल तालाब बिहार में कहाँ पे है? जल्दी से बताओगे। चलो कल डन रहा, कल एक क्लास में बिहार की योजना खल्लास। मंगल तालाब कहाँ पे है ये याद रखोगे। नया नया योजना कराएंगे। मंगल तालाब कहाँ है? तो ये पटना में है, पटना में है मंगल तालाब, याद रखोगे। मैं आपको बता दूं, जो लोग कोर्स के बारे में पूछ रहे हैं वो थ्योरी के लिए पूरा का पूरा पेड कोर्स ले सकते हैं और ये ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे का कोर्स है, आज भर ऑफर है। अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं C H E T A N Chetan S, तो ये मात्र मिलेगा तीन हजार आठ सौ चौंतीस में। कितने में मिलेगा? तीन हजार आठ सौ चौंतीस में मिलेगा, याद रखोगे। चलो, मुगल काल के किस राजा ने हरिहर नाथ मंदिर को एक व्यापक रूप दिया था? शिव नारायण, राम नारायण, त्रिलोकी नारायण या केशव नारायण? उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। मुगल काल के किस राजा ने हरिहर नाथ मंदिर को एक व्यापक रूप दिया था? जल्दी से बता दोगे। मंगल तालाब है पटना में, याद रखोगे। जल्दी से बताओ, मुगल काल के किस राजा ने हरिहर नाथ मंदिर को एक व्यापक रूप दिया था? फटाफट बताओगे। शिव नारायण, राम नारायण, त्रिलोकी नारायण या जल्दी से फटाफट बताओगे किसके द्वारा दिया गया था? तो ये राम नारायण के द्वारा दिया गया था। हरिहर नाथ मंदिर मतलब गंगा और गंडक नदी के तट पर, सोनपुर का मेला जो जानते हैं आप लोग, सोनपुर का मेला लगता है यहीं पे, गंगा और गंडक नदी के तट पर, गंगा गंडक नदी के तट पर।
ठीक है, तट पर। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला है, ये आप याद रखेंगे। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला, सबसे पुराना मेला, इसे हरिहर क्षेत्र भी मेला कहा जाता है, इसे छत्तर मेला भी कहा जाता है। याद रखोगे, हरिहर क्षेत्र मेला या छत्तर मेला इसी को कहा जाता है। नेक्स्ट है, हरिहर नाथ मेला में किस घाट पर स्नान किया जाता है? यानी कि वही सोनपुर मेला है। किस घाट पे स्नान करते हैं लोग? कोनहरा घाट, राम घाट, सीता घाट या शिव घाट? बहुत अच्छे अच्छे सवाल हैं। किस घाट पे लोग स्नान करते हैं? 22 का आंसर बताओगे। इसी मेला को स्थानीय लोग छत्तर मेला बोलते हैं, ठीक है। चलो, तो ये कोनहरा घाट पे लोग स्नान करते हैं। घाट का नाम क्या है? कोनहरा घाट। 68 बीपीएससी में नहीं है। कौन सा क्लास लियो अभी, है ना? ये क्लास कौन सा लियो बबीता, बता दोगे? मैं आ जाऊंगा, बहुत जल्दी आ जाऊंगा। नेक्स्ट है, लोरिया नंदनगढ़ मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? चलो मेला का सवाल है। लोरिया नंदनगढ़ मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? मुंगेर, भागलपुर, मोतिहारी, पूर्णिया, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। लोरिया नंदनगढ़ मेला है ना, पंद्रह दिवसीय मेला है, पूर्णिया के गुलाब बाग में किया जाता है। कितना दिन तक लगता है ये? पंद्रह दिवसीय मेला है, पंद्रह दिवसीय मेला है, याद रखोगे, पंद्रह दिवस का ये मेला है, पंद्रह दिनों तक लगता है। नेक्स्ट है, किस पर्वत की तलहटी पर पापहरण मेला लगता है, जिसके बारे में मान्यता है कि पापहरणी तालाब में स्नान करने से कुष्ठ रोग से मुक्ति मिलती है? ये मेला कहाँ पे बिहार में लगता है? बराबर पर्वत में, मंदार पर्वत में, नागार्जुनी पर्वत में या कार्तिक पर्वत में, कहाँ लगता है? बताओगे फटाफट, कहाँ पे लगता है ये बताओगे। पापहरणी मेला, बिल्कुल अच्छा बबीता दिखवा लेंगे हम एक बार। तो ये बोलोगे ये आपका मंदार पर्वत पे लगता है और मंदार पर्वत पे ही बिहार का सेकेंड रोपवे बन रहा है। सेकेंड रोपवे, आप लोग रोपवे का आनंद लेंगे अब, मंदार पर्वत पे ही बन रहा है। इस मेला के बारे में मान्यता है कि यहाँ पे भगवान मधुसूदन का पूजा किया जाता है और मान्यता है कि इस तालाब में स्नान करने से कुष्ठ रोग जैसे रोगों से भी मुक्ति मिल जाती है।
नेक्स्ट सवाल है, प्रसिद्ध लोमेश ऋषि गुफा में उत्कीर्ण एक अभिलेख में वनावर पहाड़ी को क्या कहा गया है? लोमेश ऋषि गुफा जो है आपको पता होना चाहिए, बराबर गुफा का में जो चार गुफा है, बराबर की गुफाएं में जो चार गुफाएं हैं उसी में एक गुफा है लोमेश ऋषि गुफा। और लोमेश ऋषि गुफा में एक अभिलेख है, उसमें वनावर पहाड़ी को क्या कहा गया है? गोरखगिरी, सत्यवान गिरी, केशव गिरी या मंदार गिरी, क्या कहा गया है? फटाफट बताएंगे। बिल्कुल है ना, इसे गोरखगिरी कहा गया है, गोरखगिरी पहाड़ी कहा गया है, याद रखेंगे। वनावर महोत्सव जहानाबाद में होता है, याद रखोगे। वनावर महोत्सव कहाँ होता है? ये जहानाबाद में होता है। नेक्स्ट सवाल है, निम्न में से किसने तपोवन की महत्ता का वर्णन विस्तार से किया है? तपोवन महोत्सव भी होता है, तपोवन की महत्ता का वर्णन Buchanan, Hiuen Tsang, Fahien, Ralph Finch, उपर्युक्त में कोई नहीं या एक से अधिक। तपोवन की महत्ता का विवरण विस्तार से करने वाले व्यक्ति का नाम बताना है। 25 जल्दी से बताओगे। 26 तपोवन महोत्सव राजगीर में होता है। अगर बात किया जाए तपोवन महोत्सव का, तपोवन महोत्सव की बात किया जाए तो ये आपका राजगीर में होता है, याद रखोगे, ठीक है, राजगीर में होता है। मल्लमास मेला, बिल्कुल फटाफट बताएंगे। तपोवन की महत्ता का विस्तार से वर्णन करने वाले व्यक्ति का नाम बताना आप सभी को। 26 नंबर, ठीक है, किनके द्वारा किया गया है, है ना। चलो, तो ये उपर्युक्त में से एक से अधिक इन सभी के द्वारा किया गया है, याद रखोगे। फाहियान, रॉल्फ फिंच सभी के द्वारा किया गया है, सभी के द्वारा तपोवन महोत्सव किया गया। किस शासक के शासनकाल में तपोभूमि तपोवन कश्यप ऋषि का आश्रम था? ये जो तपोभूमि तपोवन है, कश्यप ऋषि का आश्रम किस शासक के शासनकाल में था? बिंबिसार, अजातशत्रु, बिंदुसार, अशोक, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। जल्दी से फटाफट बताओगे। 27 का आंसर। राम राम दीक्षा, बहुत दिन के बाद आए हो आप।
जल्दी से इसका आंसर बताओ और एक बार सेशन को शेयर कर दो सभी लोग, जल्दी से बताओगे एक बार। बिल्कुल है ना, 27 का आंसर क्या होगा? बिंबिसार होगा, याद रखेंगे, बिंबिसार इसका राइट आंसर होगा, याद रख लेंगे आप लोग। आगे चलते हैं। मिथिला की समृद्ध संस्कृति एवं मधुबनी की पेंटिंग को जीवित बनाए रखने के उद्देश्य से प्रत्येक वर्ष किस महोत्सव का आयोजन किया जाता है? विद्यापति महोत्सव, मिथिला महोत्सव, कोसी महोत्सव, बिहार महोत्सव, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक, कौन सा महोत्सव का आयोजन किया जाता है? जल्दी से बताओगे फटाफट, है ना। मिथिला महोत्सव ये होगा, मिथिला के संस्कृति को बचाने के लिए। और मधुबनी पेंटिंग, मधुबनी पेंटिंग के कुछ फेमस कलाकार का नाम आप लोग बताएंगे। मधुबनी पेंटिंग आप सभी को पता है, मधुबनी पेंटिंग का एक संग्रहालय जापान के तोकमाची में भी बन रहा है। अच्छा ज्योति, तुमको भी गुड मॉर्निंग, तीन चार बार गुड मॉर्निंग ज्योति को। ए ज्योति को सबको गुड मॉर्निंग बोल दो, गुस्सा आ रही है देखो। चलो आज हम आप लोग से गुस्सा हैं, है ना, बहुत कम बच्चे आ जाए हैं। अकबर के शासनकाल के 26वें वर्ष में किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया? और वो बिहार का द्वितीय राजभाषा भी है। बिहार का सेकेंड जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो कौन सा है ये आप बताएंगे। हिंदी, उर्दू, फारसी, अफगानी, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। एक बार अंतिम समय में सभी लोग सेशन को शेयर कर देंगे ताकि सभी लोग फटाफट जल्दी से लाइव आ जाएं। पीडीएफ मिल जाएगा, पीडीएफ पीडीएफ मत करो, पीडीएफ मिल जाएगा, सबको मिल जाएगा। कल भर वेट कर लो, परसों से मैं पीडीएफ की बरसात कर दूंगा आप लोगों के लिए, पीडीएफ की बरसात हो जाएगी। एक बार सेशन को शेयर तो कर दो। अकबर के शासनकाल के 26 वर्ष में किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया था? तो जाहिर सी जवाब है भाई, उर्दू को दिया गया था, है ना। टोडरमल के कहने पर यह किया गया था। नेक्स्ट है, दो गज जमीन किसका उपन्यास है? दो गज जमीन, अब्दुल कलीम, अब्दुल समद, शौकत अली, रिजवान अहमद। दो गज जमीन किसका उपन्यास है?
थर्टी का जवाब दोगे। साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला है, उर्दू का उपन्यास है, उर्दू का उपन्यास है, साहित्य अकादमी अवार्ड भी इस उपन्यास को मिला है। साहित्य अकादमी अवार्ड भी इस उपन्यास को मिला है। बताओगे किस भाषा का उपन्यास है ये, किसके द्वारा लिखा गया है? तो आप बोलोगे अब्दुल समद का ये उपन्यास है, अब्दुल समद। पीडीएफ ग्रुप में मिल जाएगा, सर्च कर लोगे, C H E T A N Chetan, S I N G H, Chetan Singh search कर लोगे मिल जाएगा। बिहार का सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? बक्सर में, पटना में, बिहार शरीफ में, सासाराम में। सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी, जल्दी से बताओगे। बिहार का सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? एक बार शेयर करोगे। प्रिंटिंग प्रेस फिल्म भी है दो गज बिल्कुल। तो पहला प्रिंटिंग प्रेस कहाँ बना था? तो ये सासाराम में स्थापना हुआ था, याद रखोगे। पटना नहीं हुआ था, पटना में। प्रिंटिंग प्रेस का नाम था मुताह कोबरा, शाह शाह कबीरुद्दीन अहमद के द्वारा ये बनाया गया था। किसके द्वारा? शाह कबीरुद्दीन कबीरुद्दीन अहमद के द्वारा बनाया गया था, याद रखोगे। कबीरुद्दीन अहमद के द्वारा बनाया गया था, ये आप याद रख लेंगे। प्रिंटिंग प्रेस का नाम था मुताह कोबरा, प्रिंटिंग का नाम था मुताह कोबरा प्रिंटिंग प्रेस, ये नाम था। चलो नेक्स्ट है, निम्न में सर्वप्रथम मौर्य सिक्के के विषय पर लंदन में व्याख्यान के लिए किसे बुलाया गया था? मौर्य सिक्का जो है, मौर्य सिक्के के विषय पर लंदन में भाषण देने के लिए किसे बुलाया गया था? शिवम कुमार गोस्वामी तुम्हारा नाम ले लिए, रामधारी सिंह दिनकर, प्रेमचंद्र, काशी प्रसाद जायसवाल, अब्दुल हमीद शाह। आज सारा सवाल अच्छा है, फिर भी आप लोग कम बच्चे आए हैं। कल एकदम नया नया सवाल लेके आएंगे बिहार की योजना से, बिहार के स्कीम से सवाल लेके आएंगे, तो आप सभी लोग जरूर आएंगे। एक बार सेशन को शेयर कर देंगे। मौर्य सिक्के पर किसे बुलाया गया था व्याख्यान देने के लिए? तो काशी प्रसाद जायसवाल को बुलाया गया था, याद रखोगे। काशी प्रसाद जायसवाल को बुलाया गया था, आप सभी लोग याद रख लोगे। पटना संग्रहालय में वर्तमान आप जो देखते हो ना, वो उसमें काशी प्रसाद जायसवाल का बहुत बड़ा योगदान है। आगे चलें, नेक्स्ट है, बाबा बरमेश्वर नाथ का मेला किस पर्व के अवसर पर लगता है? बाबा बरमेश्वर नाथ का मेला होली के अवसर पर, दुर्गा पूजा के अवसर पर, शिवरात्रि, दीपावली, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। बाबा बरमेश्वर नाथ मेला किस पर्व के अवसर पर लगता है? कहां लगता है ये भी बताओगे, कहां लगता है ये भी बताओगे। आपको पता है बक्सर के ब्रह्मपुर गांव में लगता है ये, है ना, बक्सर के ब्रह्मपुर गांव में लगता है और ये शिवरात्रि के अवसर पर लगता है, शिवरात्रि के अवसर पर लगता है, बक्सर में लगता है। ये बक्सर यही है जहां पे विश्वामित्र मुनि का आश्रम है, विश्वामित्र मुनि का आश्रम है। ये वही बक्सर है जहां पे इंडिया का फेमस बक्सर सेंट्रल जेल है, जहां पे फांसी का फंदा बनता है। ये वही बक्सर है जहां पे काला हिरण संरक्षण केंद्र भी बनाया जा रहा है। ये वही बक्सर है जहां पे राम लक्ष्मण का शिक्षण स्थली है। ये वही बक्सर है जहां पे ताड़का वध स्थल भी है। ये वही बक्सर है जिसे साहित्य में व्याघ्रसर कहा गया है। ये वही बक्सर है जहां पे अश्वगंधा कॉरिडोर बन रहा है। तो ये बक्सर, ये वही बक्सर है जहां पे गंगा नदी बिहार में प्रवेश करती है, बक्सर के चौसा मैदान में प्रवेश करती है, याद रखोगे। बिहार के जनजातीय समुदाय में हेरो गीत कब गाया जाता है? हेरो गीत, आर्ट कल्चर पढ़ रहे हैं, काफी नया चीज आपको देखने को मिला होगा। धन रोपनी के समय, कटाई के समय, बसंत ऋतु के समय, बच्चों के जन्म के समय, जल्दी से बताओ कब गाया जाता है ये हेरो गीत, कब गाया जाता है? बिहार में जनजातीय समुदाय द्वारा हेरो गीत कब गाया जाता है, जल्दी से बताओगे। हाँ, इतना सारा चीज बता दिए ताकि आपको दिमाग में रह पाए। हेरो गीत संथाल समाज के द्वारा धन रोपनी के टाइम गाया जाता है। जो संथाल समुदाय है, बिहार की सबसे बड़ी समुदाय है। और पता है आपको बिहार के एग्जाम में हमेशा संथाल विद्रोह के बारे में पूछा जाता है। संथाल विद्रोह जिसके बारे में कार्ल मार्क्स कहते हैं, कार्ल मार्क्स बोलते हैं ये भारत की प्रथम जनक्रांति है। क्या है? भारत का प्रथम जनक्रांति है, ये कार्ल मार्क्स के बारे में बोला जाता है, याद रखोगे, ठीक है, कार्ल मार्क्स ने कहा है।
ये क्वेश्चन आपको पता है, आपको कोई बुक में नहीं मिला होगा, लेकिन ये क्वेश्चन बीपीएससी में आया है। बताओ, प्रीवियस पढ़े होगे तो, कोई भी बुक पढ़े होगे तो आप लोग को लगता होगा किस तरह से सवाल नहीं आते हैं, लेकिन मैं जो सवाल कराता हूँ एग्जाम के लायक कराता हूँ। बीपीएससी में आज से 10 साल पहले ये हेरो गीत का सवाल आया था। और संथाल विद्रोह जो है बहुत बड़ा ट्राइबल विद्रोह है, जिसमें जिसे हम लोग सिद्धो कानू का विद्रोह भी बोलते हैं। सिद्धो एक ही परिवार से, सिद्धो कानो चांद भैरव फूलो झानो चुन्नी मांझी, एक परिवार से इतने सारे लोग शहीद हो गए थे और अंग्रेजों को संथाल के आगे झुकना पड़ा था और संथाल परगना एक्ट पारित करना पड़ा था। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में संथाल जनजाति निवास करती है? पूर्णिया, भागलपुर, सहरसा, पटना, उपर्युक्त में कोई नहीं या एक से अधिक। संथाल जनजाति कहाँ निवास करती है? तो आप देखोगे कि भागलपुर के आसपास सहरसा में आपको संथाल जनजाति आपको देखने को मिल जाएगा। थोड़ा बहुत भागलपुर में भी है, पूर्णिया में भी है, है ना। तो उपर्युक्त में से एक से अधिक। जो आपका झारखंड से लगा हुआ सीमा है, क्योंकि झारखंड की भी सबसे बड़ी ट्राइबल जो है वो संथाल है, है ना। तो आपको झारखंड से लगी सीमा के प्रत्येक जिला में थोड़ा बहुत संथाल जनजाति आपको देखने को मिल जाएगा। चलो आगे, सामा चकेवा नाटक में सामा और चकेवा क्या है? सामा चकेवा जानते हो आप लोग, बिहार का फेमस नाटक है सामा चकेवा नाटक। कार्तिक महीना में होता है, है ना, कार्तिक महीना में होता है। इसके पीछे का कहानी बताए थे, सामा चकेवा का कहानी आपको पता है, है ना? नहीं पता है तो बोलो, मैं बता दूं कहानी आप सभी को। संथाल जनजाति कहाँ निवास करती है, सामा चकेवा की कहानी बता दें। देखो क्या था कि सामा और चकेवा आपस में भाई बहन थे। कहानी सुनो, थोड़ा सा मूड फ्रेश करो बीच में। आपस में भाई बहन थे। एक दिन क्या हुआ कि ये एक साधु थे कृष्ण, उनके पुत्र और पुत्री थे। एक दिन एक दुष्ट चरित्र वाला व्यक्ति ने चकेवा, जो कि कृष्ण की पुत्री थी, उन पे आरोप लगा दिया, गलत आरोप लगा दिया, है ना। जैसे आजकल मामा फूफा होते हैं ना कि आपकी बेटी को फलना के साथ देखे, तो वैसा ही आरोप लगा दिया गया। और कृष्ण ने गुस्से में चकेवा को श्राप दिया कि तुम बन जाओ पक्षी, है ना। तो भाई को ये बहुत बुरा लगा और पक्षी से मानव रूप में लाने के लिए भाई ने तपस्या किया। तो सामा चकेवा भाई बहन के प्रेम को दर्शाता है, याद रखोगे। और जब प्रवासी पक्षी का आगमन होता है बिहार में, प्रवासी पक्षी का जब आगमन होता है बिहार में, तो उस समय हम लोग कौन सा त्योहार मनाते हैं? उस समय हम लोग सामा चकेवा का त्योहार मनाते हैं, सामा चकेवा का त्योहार मनाते हैं, याद रखोगे। क्लियर है?
क्लास का टाइमिंग साढ़े छह बजे है, एक साढ़े छह बजे है, एक सुबह नौ बजे है, साढ़े छह और नौ। धोबिया नृत्य सबसे अधिक किस जिले में प्रचलित है? धोबिया नृत्य बताओगे सबसे ज्यादा प्रचलित कहाँ है? भोजपुर, सारण, चंपारण या मुंगेर में? धोबिया नृत्य सैंतीस का बताओगे, है ना। चलो, धोबिया नृत्य कहाँ फेमस है सबसे ज्यादा? एक बार जो लोग लाइक नहीं किए लाइक कर दोगे सभी लोग, सभी लोग लाइक कर दोगे और बताओगे धोबिया नृत्य कहाँ फेमस है। तो धोबिया नृत्य की बात किया जाए, है ना, धोबिया नृत्य की बात किया जाए तो ये भोजपुर में है, है ना, धोबी समुदाय में फेमस है। कहाँ पे? भोजपुर में। नेक्स्ट है आपका, निम्न में कौन सा नृत्य राजा चित्रसेन और उनकी रानी के कथाओं पर आधारित है? राजा चित्रसेन और उनकी रानी की कथा पे आधारित है। कर्मा, सरहुल, सोहराई या झिझिया, कौन सा नृत्य है? कौन सा नृत्य है जल्दी से बताओगे, है ना। तो जल्दी से फटाफट बताएंगे आप लोग कौन सा नृत्य राजा चित्रसेन और उनकी रानी के कथाओं पर आधारित है। फटाफट आप लोग जवाब देंगे। तो बिल्कुल झिझिया है, है ना, झझिया नृत्य है। आप लोग बिहार के हैं तो ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट सवाल हमारा है, निम्न में किसके युवक के लोकगीत का, किस मतलब युवक का लोकगीत को स्वर्ण युग कहा जाता है? मतलब किसके काल के, है ना, लोकगीतों का स्वर्ण युग कहा जाता है? मंडन मिश्र, कुणाल, विद्यापति या भिखारी ठाकुर, है ना। हमारा बिहार में लोकगीतों का स्वर्ण युग किसके समय को कहा जाता है? जो लोग लाइक नहीं किए एक बार लाइक कर दोगे, बताओ फटाफट। तो ये कहा जाता है विद्यापति के टाइम। भिखारी ठाकुर को क्या कहा जाता है? भोजपुरी का शेक्सपियर। क्या कहा जाता है? भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है। याद रखोगे आप सभी लोग, भोजपुरी का शेक्सपियर, है ना। और विदेशिया नाटक के प्रतिपादक भी भिखारी ठाकुर को ही कहा जाता है, ये भी याद रखोगे।
किस देश के शोधकर्ता ने मिथिला कला पर शोध कार्य किया है? किस देश के शोधकर्ता ने मिथिला कला पर शोध कार्य किया है? फ्रांस, स्पेन, ब्रिटेन, जर्मनी, किसने किया है? किस देश के शोधकर्ता ने शोध कार्य किया है? जल्दी से फटाफट बता दोगे, जल्दी से एक बार बता दोगे। बिल्कुल बिल्कुल, डीके सर को ही मेरा नमस्कार बोलना। सुमंत झा है ना, रेगुलर आया कीजिए आप सभी। तो 40 का जवाब देंगे, ये जर्मनी में किया गया है, आपको पता। अच्छा, Mithila gallery, Mithila art gallery है ना, मिथिला आर्ट गैलरी बनाया गया है, आर्ट गैलरी है ना, गैलरी या मिथिला संग्रहालय बनाया गया जापान में, जापान के तोकमाची शहर में, तोकमाची शहर में, याद रखोगे। क्लियर है? कैसा लगा सेशन बताएंगे। क्लियर है? मेरा सेशन साढ़े छः बजे शाम को होता है और एक नौ बजे सुबह, जहाँ पे राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और बिहार करंट अफेयर्स करते हैं। तो ये दोनों सेशन में जुड़ेंगे। कल इस सेशन में बिहार का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक, बिहार की योजना है ना, पुराने वाले योजना नहीं करेंगे, नई नई योजनाओं को करेंगे। तो इस सेशन में जरूर जुड़ेंगे। बिहार की योजना का सेशन काफी महत्वपूर्ण रहने वाला ये सेशन, तो कल सभी लोग जुड़ेंगे। उससे पहले जो कोर्स लेना चाह रहे हैं तो आज भर ऑफर है। इस ऑफर में अगर चेतन एस कोड का यूज करेंगे, चेतन एस, तो ये कोर्स तीन हज़ार आठ सौ चौंतीस रुपये में ले सकते हैं। आज भर के लिए ऑफर है। तो आज के लिए इतना ही। सेशन को थोड़ा सा आप सभी अपने दोस्त, अपने मित्रों के भी शेयर किया करेंगे। जो लोग भी रुके हैं लाइक करके सेशन को जाएंगे, सभी लोग सेशन को लाइक करके जाएंगे एक बार। थैंक यू, थैंक यू सभी को, thank you all of you. Like करके जाएंगे। तब तक के लिए सभी को बाय बाय।